अभी आप लोगों ने देखा कि राजस्थान में विधानसभा के चुनाव हुए और इस पूरे चुनाव के बाद एक नाम जो सबसे ज़्यादा चर्चा में बना हुआ है वो है baba balaknath का। तो आज हम लोग इनके बारे में बात कर लेते हैं और आप लोगों को बता दूं कि इन्हें राजस्थान का योगी भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। पहले एक बार आप लोग राजस्थान को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये राजस्थान आपको देखने को मिलेगा। जयपुर इसकी राजधानी है और आप देखेंगे कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया और पंजाब हो गया। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान। इसका क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में देखने को मिलेगा। यहाँ विधानसभा में आपको दो सौ सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में दस सीटें हैं, लोकसभा में पच्चीस सीटें हैं। और ये जो चुनाव होते हैं ना, विधानसभा क्यों, राज्यसभा क्यों या लोकसभा क्यों, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति क्यों, इन्हें करवाता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग। एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत इसकी स्थापना की गई है। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में स्थापना हुई थी। पच्चीस जनवरी को आप लोग मतदाता दिवस मनाते हैं। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। बात आती है baba balaknath की, तो आप देखेंगे baba balaknath उसी नाथ संप्रदाय से आते हैं जिससे यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आते हैं। अगर योगी आदित्यनाथ गोरखपुर में नाथ संप्रदाय की पीठ गोरखा गोरखधाम के महंत हैं, तो baba balaknath हरियाणा के रोहतक में मस्ता मस्तनाथ मठ के महंत हैं। वह महज छह साल की उम्र में अध्यात्म की दुनिया में चले गए थे और अभी आप देखेंगे इनकी उम्र उनतालीस साल बताई जा रही है। बालकनाथ जी का जन्म सोलह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को अलवर जिले के कोहराना गांव के एक यादव परिवार में हुआ था और परिवार ये परिवार कृषि से जुड़ा था। लेकिन आप देखिए साधु संतों की सेवा में खूब लगा रहता था और इसी वजह से बहुत कम उम्र में बालकनाथ महंत चांदनाथ के साथ हनुमानगढ़ मठ चले गए और उनसे अध्यात्म की शिक्षा दीक्षा लेने लगे। baba balaknath को राज्य में फायर ब्रांड नेता माना जाता है। वह हिंदुत्व की बात करते हैं और भाषणों में प्रखरता से इसकी बातें भी करते दिखते हैं। और वह आप देखिए जब अपने चुनाव नामांकन या प्रचार में गए तो कई जगह बुलडोजर से भी गए हैं और जिसे माना गया कि उनका योगी आदित्यनाथ से खास रिश्ता है। वैसे दोनों के नाथ संप्रदाय में होने के कारण एक दूसरे के प्रति खास आत्मीयता भी है। नाथ संप्रदाय में गोरखपीठ को इस संप्रदाय का अध्यक्ष माना जाता है, तो रोहतक की पीठ को उपाध्यक्ष, और आप देखते हैं कि उपाध्यक्ष और बालकनाथ संप्रदाय के आठवें संत माने जाते हैं। और baba balaknath दो हज़ार छह में रोहतक के मस्तनाथ मठ के उत्तराधिकारी बने थे।
और आप देखिए वह बाबा मस्तनाथ विश्वविद्यालय के चांसलर भी हैं। जब कुछ सर्वे एजेंसियां चुनाव से पहले राजस्थान में सर्वे कर रही थी तब baba balaknath मुख्यमंत्री पद के दूसरे लोकप्रिय दावेदार बनकर उभरे थे। पहली पसंद पर आप देखते हैं कि अशोक गहलोत का नाम था, लेकिन अशोक गहलोत की पार्टी यानी कि कांग्रेस को बहुमत नहीं मिला है, बीजेपी को बहुमत मिला है। baba balaknath ओबीसी कैटेगरी से आते हैं, पिछड़ा वर्ग से आते हैं। जब उन्होंने अपना चुनाव पत्र, चुनाव घोषणा पत्र भरा तो अपने पैंतालीस हजार रुपये घोषित किए इन्होंने, और साथ ही ये भी बताया कि सांसद के वेतन के तौर पर उन्हें जो पैसा मिला वो दिल्ली की पार्लियामेंट में मौजूद State Bank of India branch में जमा है। ये राशि तेरह लाख उनतीस हजार पाँच सौ अंठावन रुपये है। और इसी एसबीआई में तिजारा में आप देखिए पाँच सौ रुपये, पाँच हजार रुपये जमा है। baba balaknath की पढ़ाई इंटर तक हुई है, ये भी याद रखिए। और तिजारा से इन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा और छह हजार के करीब वोटों से इन्होंने जीत हासिल की है, तो ये विधानसभा सदस्य भी बन गए हैं, तो ये भी याद रखिएगा। और अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है तो आप देखिए आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए। आपको अगर लोकसभा का चुनाव लड़ना है तब भी आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए कम से कम। अधिकतम उम्र की सीमा कहीं नहीं रखी गई है इन दोनों में। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। तो इस तरह से आप देखेंगे यही कहानी है बालकनाथ की। और ये लोकसभा सदस्य भी अब देखते हैं कि रहे हैं, 2019 में जीते थे ना।